और इसके साथ ही इसबुल्ला ने ये भी साफ कर दिया कि उसकी धमकी को हलके में लेने की भूल इसरेल को भारी पड़ सकती है क्योंकि हिसबुल्ला दिये गए वक्त में हमला नहीं रोकने पर इसरेल पर भीशन हमला बोल सकता है जैसा कि वो पिछले कई दिनों से कर रहा है इसबुल्ला के लड़ाकों ने इसरेल की सेना की नाक में दम कर रखा है लेबिनान से लगी सीमा पिछले कई दिनों से बमों और रॉकेटों के दमाकों से कूँझ रही है हматुई एक बिल्ला के लड़ाकों ने इसरेईली सेना के टैंक को देर करने के भी दाव़े किये लेकिन इस बार ह diminished धमकी दी वो इसरेल के पसीने चुड़ा सकती है पूरा समर्थन मिलने का दावा भी किया जाता है माना तो ये भी जाता है कि एरान के पास जो खतरनाक हत्यार मौजूद है एजबुल्ला उन्हें भी इस्तमाल कर सकता है जिसका सीधा मतलब है कि अगर हिजबुल्ला जंग में इसरेल के खिलाफ उतर गया तो उससे निपट पाना इसरेल की सेना के लिए आसान नहीं होगा इसी वज़े से लिबनान की सीमा पर चल रही लड़ाई के बाद भी इसरेल ने कभी खुलकर हिजबुल्ला के खिलाफ जंग का एलान नहीं किया क्योंकि वो पहले ही अपनी दक्षणी सीमा पर हमास से जंग में उलज़ा हुआ है जिसमें भारी हत्यारों के साथ सैक्रनो सैनिक तो मौझूद है ही उसके टैंक और बखतरबंद गाड़ियों ने भी महां मुर्चा समाल रखा है लेकिन इसके बाद भी इसरेल हिजबुल्ला के खतरे को हलके में नहीं ले रहा है क्योंकि हिजबुल्ला उसकी सेना पर हमले का एक भी मौका नहीं छोड़ रहा है जबालिया शनार्थी कैम पर हमले के बाद तो हिजबुल्ला के लड़ाकों ने इसरेल के लड़ाकों विमान को ही निशाना बना डाला इस्रेईल के मताबिक हजयूल्ला ने लिबनान की सीमा के अंदर से उसके लड़ाकों विमान पर एक मिसाल डाक दी ह Jadiil का लड़ाकों विमान इस हमले में बच गया जिसके बाद हजयूल्ला के उस ठिक्ष़ाने पर बारी गुला बारी करने का दावा किया जहां से मिसाइल छोड़ी गई थी हाला कि इस बात की जानकारी इसरेल ने नहीं दी कि उसके हमले में हिजबुल्ला को कितना नुकसान उठाना पड़ा हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला चात अक्टूबर के बाद पहली बार दुनिया के सामने आकर भाशन देगा क्योंकि इसरेल और हमास का युद्ध शुरू होने के बाद अब तक हिजबुल्ला चीफ ने जंग पर कोई भी सारवजनिक बयान नहीं दिया और जंग शुरू हुने के बाद वो पहली बार दुनिया के सामने आने वाला है जिससे इसरेल के लिए खत्रे की बड़ी घंटी बच सकती है क्योंकि हिजबुल्ला को हमास से ज्यादा खतरनाक माना जाता है और सबस्वे बड़ी बात ही हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला ने दुनिया के सामने आने के लिए जुमे का दिन चुना जिसका सीधा कनेक्शन हमास की धंकियों से जोड़ा जा रहा है क्योंकि साथ अक्टूबर के बाद आए हर जुमे के दिन हमास ने इसरेल पर बड़े हमले की धंकी दिये जिससे जंग के और भयंकर होने का खत्रा बढ़ गया क्योंकि इस जुमे पर हजबुला चीफ हसन नसरला दुनिया के सामने आएगा और इसरेल और हमास का युद्ध शुरू होने के बाद पहली बार कोई सारवजनिक बयान देगा और इस खबर ने इसरेल और हमास की जंग शुरू होने के बाद कोई भी सारवजनिक बयान नहीं दिया है लेकिन अचाना खबराई की वो टेलेविजन पर भाशन देगा और इस खबर ने इसरेल और अमेरिका समेथ पूरे पश्चिमेश्या में उथल पथल मचा दी क्योंकि हिस्बुल्ला हमास और पी आईजे यानी पैलिस्टिनियन इस्लामिक जिहाद के नेताओं ने कुछ दिन पहले ही लिबनान में मुलाकात की थी लिबनान के मीडिया ने दावा किया कि हिस्बुल्ला चीफ हसन नसरल्ला ने हमास के नेताओं से मुलाकात की थी हसन नसरल्ला की पी आईजे के नेताओं से भी मुलाकात हुई थी और तीनों संगठनों ने इसरेल को चारों तरफ से घिरने की तैयारी कर ली थी पश्यमेशा में मुस्लिम देशों पर अमेरिका की पकड़ कमजोर होती दिख रही है क्योंकि गाजा पर हमले के बाद उन्होंने अमेरिका और इसरेल के खिलाफ बुर्चा खोल दिया क्योंकि हमास के अंत के नाम पर इसरेल की सेना ने गाजा पट्टी पर इतने बम बर्साए कि हजारों मासूम लोगों की जान चली गए जिससे पच्छे मेशिया के मुस्लिम देश इसरेल और अमेरिका पर भड़क गए दुनिया दो टुकड़ों में बढ़ती दिखी क्योंकि एरान ने मुस्लिम देशों के गुस्से की आग में घी डाल दिया रही से एक कसर उसने हमास और हिजबुला के जरिये पूरी कर दी साथ अक्टुबर के बाद तो कोई भी शुकरवार ऐसा नहीं बीता जब हमास ने इसरेल के खिलाफ मुस्लिम देशों से एक जुट होने की अपील ना की हो इसरेल गाजा पर अटाइक नहीं रोक रहा है और अब तो उसने गाजा में ग्राउंड आपरेशन का ट्रेलर भी दिखा दिया है जिसकी वज़े से इसरेल के खिलाफ हमास, हजबुल्ला और हूथी लडाकों की तिकड़ी हमला कर रही है और इसलिए उस शुकरवार को इसरेल पर बड़ा खत्रा आने के आशंका है क्योंकि हमास शुक्रवार को मुस्लिम देशों को इसरेल के खिलाफ एक जुट करने की कोशिश में है जिसमें इरान उसका खुल कर साथ दे रहा है और अब तो हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला भी मैदान में उतरने की तैयारी में है जिसके लिए उसने भी शुक्रवार यानि जुमे का दिन ही चुना यानि इस शुक्रवार पर इसरेल पर बड़ा वार होने का खत्रा है क्योंकि हमास और हिजबुल्ला के लावा हूथी लड़ाके भी इसरेल को धमका रहे है गाजा पट्टी के अलग-अलग इलाकों पर आस्मान से बम, रॉकेट और मिसाइनों की बारिश कर रहा है ताकि हमास का सफाय किये जा सकी लेकिन इस चरमपंती संगठन के चीफ इसमाईल हनिया का दावा है कि इसरेल अपनी पूरी ताकत लगाने के बाद भी हमास से जीत नहीं पाएगा क्योंकि गाजा पट्टी में हमास ने इसरेल को घुटनों पर लाने की बड़ी तयारी कर रखी इसमाईल हनिया का दावा है कि अगर इसरेली सेना गाजा पट्टी में मौझूद उसके गढ़ में दाखिल हुई तो वहां से इसरेल का एक भी सेनिक जिन्दा वापिस नहीं जाएगा मतलब हमास के मुख्या ने सीधे सीधे इसरेल की ताकतवर सेना को ललकार दिया जंग के करीब चार हफते बाद बाकाइदा उसने एक वीडियो जारी कर साथ अक्तुबर को हुए हमले को हमास की जीत बताया इसमाईल हनिया का दावा है कि हमास के खुखार और बेरहम लड़ाकों के आगे इसरेल की हाई टेक सेना टिक नहीं पाएगी आनकि इसरेल की सेना ने गाजा पट्टी में अपना जमीनी अभ्यान शुरू कर दिया है और हमास के ठिकानों और उसके कमांड सेंटरों पर ताबर तोड बंबारी करने में जुटी है पिछले कुछ दिनों में इसरेल की सेना ने गाजा पट्टी में घुसकर कई बार सर्जिकल स्टाइक किये इसरेल के अखवार The Times of Israel के एक रिपॉर्ट के मताबिक इसरेली सेना की सर्जिकल स्टाइक में हमास को काफी नुकसान पहुच रहा है और माना जा रहा है कि इसी वजह से इस चरमपंति संगथन का मुख्या इसमाईल हनिया बॉकला हुआ हुआ है अक्टूबर के बाद इस्राइल की तरफ से की गई घेरे बंदी की वज़े से गाजा पट्टी में भयानक मानवी संकट खड़ा हो गया है 1989 में तीसरी बार इस्माइल हनिया को इस्राइल ने गिरफतार किया था और उस दोरान उसे तीन साल तक जेल में रहना पड़ा था लेकिन दावा किया जाता है कुए यह तीन साल हनिया के लिए काफी एहम साबित हुए चि corazón की जब हन्या को छोड़ा गया तो उसे हमास के कई बड़े नेताओं के साथ लिबनान बेज़ दिया गया था उसी दोरान उसने हमास को और करीब से जाना एक साल बाद जब वो गाजा पट्टी लोटा तो उसे इस्लामिक युनिवस्टी व गाजा का प्रमुख बना दिया गया था हमास के तमाम बड़े नेता और कमांडर बैठक कर रहे थे उस दोरान वहाँ हमास का चीफ शेख हैमत यासीन के साथ इसमाईल हानिया भी था तब ही वहाँ इसरेल की सेना की तरफ से एक बड़ा धमाका किया गया था जिसका मकसद हमास के तमाम बड़े नेताओं को एक साथ मार गिराने कर था एक रिपॉर्ट के मताबिक इसरेल के हमले में हमास के सारे नेता जान बचाने के लिए इधर उदर भागने लगे लेकिन यासीन वील चेर पर होने की वज़े से हिल तक नी पाया था 2007 में फिलिस्तीन के राश्पती ने हानिया को बरखास्त कर दिया था और गाजा पट्टी पर अपनी पकड बनाये रखी और तो और वो वहीं से अपनी सरकार भी चला रहा था जिसके बाद 2013 में उसे हमास का डिप्टी चीफ बना दिया गया इसके चार साल बाद 2017 में हमास के फैसले लेने वाली शूरा काउंसिल ने उसे इस चरम पंती संगठन का चीफ बना दिया एक रिपोर्ट के मताबिक हमास की कमान सभालने के बाद हानिया पहली बार 2019 में गाजा पट्टी से बाहर गया था और उस दोरान उसने कई देशों की आत्रा की तो और तभी से हनिया पश्चिमेश्या के देश कतर में रह रहा दोहा में हमास का एक राजनीतिक दफ्तर भी है जिसे कतर की सरकार सुरक्षा देती है बिटन के अखबार ते टाइम्स के मताबिक इसमाईल हनिया के पास 4 बिलियन डॉलर यानि करीब 33,000 करोड रुपाय से जादा की संपत्ती है गाज़ा में कई संपत्तियों के लावा कतर और अरब देशों में उसके कई होटेल हैं जिने उसके बेटे और दामाद समालते हैं हूथी लडाकों ने चौती बार इस्राइल पर धावा बोल दिया और तो और इस्राइल पर अपने हमलों का सबूत पेश करने के लिए यमन के विद्रोईयों ने एक वीडियो भी चारी किया जिसमें एक के बाद एक खतरनाक मिसाईलें ताबर तोड लाँच होती दिखी मिसाईलें खत्म ही तो धड़ा धड़ ड्रोन चलने शुरू हो गए लॉन साइट पर हूती लड़ाकों ने यमन के जंडे के साथ फिलिस्तीन का जंडा दिखा कर उसके लिए अपनी दोस्ती की मिसाल पेश करने की कोशिश की क्योंकि इसरेल के हमास से जंग के ऐलान के बाद हूती विद्रोईयों ने भी ऐलान कर दिया था कि अगर अमेरिका लड़ाई में कुदा तो यमन से भी इसरेल पर वार होंगे अमेरिका ने इसरेल का हौसला बढ़ाने के साथ उसे हत्यार तक दे दिये इसलिए हूथी लड़ाके भी मैदान में उतरा है हूथी विद्रोहियों ने इस वीडियो के साथ दावा किया कि ये वो मिसाइले और ड्रोन हैं जिनोंने इसरेल से गाजा का बदला ले डाला हाला कि ये साफ नहीं किया गया कि ये वीडियो उनके इसरेल पर पहले हमले का है, दूसरे का या तीसरे का इन हूती लड़ाकों के वीडियो पर इसरेल भी चुप नहीं बैठ हूती विद्रोहियों ने इसरेल पर ड्रोन और मिसाइले गिनाने का वीडियो जारी किया वीडियो में इस्राइल का एक F-35i फाइटर जेट यमन से चली मिसाइल को धेर करता दिखा। मगर अपने वीडियो को जारी करने के साथ हूती लडाकों ने इस्राइल पर ड्रोनों की बारिश भी कर दी। और दोटू के दिया कि जब तक गाजा पर इस्राइल के हमले नहीं रुकेंगे तब तक इस्राइल पर हूती हमले करते रहेंगे। हूती लडाकों ने दावा किया कि उनके ड्रोन अटैक ने इस्राइल के एलट शेहर के भी आगे तक तबाही मचाई। एलट शहर लाल सागर के किनारे पर है जहां इसरेल का बंदरगा भी है इसरेल ने अब तक इस चौथे हमले पर कुछ नहीं का है जबकि हूथी लड़ाकों के पिछले हमलों को लेकर वो ताल ठोक कर उन्हें नाकाम करने का दावा कर चुका है ताजा ड्रोन अटैक से ठीक एक दिन पहले भी इसरेल पर यमन से ड्रोन और बिलिस्टिक मिसालें चली थे तब इसरेल ने एक बिलिस्टिक और दो क्रूज मिसालों को मार गिराने का बयान जारी किया था मगर इस drone attack पर इसरेल ने कोई बयान जारी नहीं किया। इसलिए इसरेल की चुपी कई सवाल खड़े कर रही। मगर इसरेल के action ने उसके इरादे जता दिये। इसरेल ने एलट शहर में लाल सागर में अपनी missile boat ही तैनात कर दी। क्योंकि यमन से हवाई हमले इसी शहर को निशाना बना रहे हैं। खुद अमेरिका के जंगी जहाज भी लाल सागर में तैनात हैं। जिनोंने दो हफ़ते पहले ही हूथी विद्रोईयों के drone और missile हमले को नाकाम कर दिया था। वैसे तो इसरेयल के air defense system यमन से चलने वाली missile को धूल चटाने में माहिर हैं। मगर फिर भी इसरेयल कोई chance नहीं लेना चाहता। इसलिए उसने पानी में भी अपनी सुरक्षा चाक चौबन कर ली। क्योंकि साओधी अरब को परिशान करने वाली है। क्योंकि साओधी अरब खुद एक बड़ा मुस्लिम देश है। जो खुद को दुनिया के कोने कोने में बसे मुसलमानों के रहनुमा के तौर पर पेश करता है। लेकिन जब से इसरेल ने गाजा पर हमले शुरू किये हैं और अमेरिका उसके पीछे खड़ा हुआ है। तब से साओधी अरब के लिए ये मसला पेचीदा हो गया। और अब हूथी विद्रोहियों की सीन में एंट्री ने साओधी अरब की मुसीबत और बढ़ा दिये। क्योंकि साओधी अरब अमेरिका का पुराना साथी है। लेकिन अमेरिका के दूसरे दोस्त इसरेल को वो देश मानता ही नहीं। रही बात यमन की तो जिन हूथी विद्रोहियों ने 9 साल पहले राजधानी सना पर कबजा किया था वो शिया हैं। और उनके बीचे इरान खड़ा है जो कि खुद एक शिया मुस्लिम देश है। जबकि यमन का पडोसी साओधी अरब सुन्नी मुसल्मान है। ऐसे में वो अपने पडोस में इरान के समर्थन वाले शिया विद्रोहियों का राज कैसे देख लेता। इसलिए 2015 में साओधी अरब यमन से हूथी विद्रोहियों को बगाने के लिए लड़ाई में कुद पड़ा। इस वज़े से साओधी अरब और हूथी लड़ाके एक दूसरे के दुश्मन है। साओधी अरब के लिए संकट यह है कि वो हूथी लड़ाकों के साथ खड़ा हो नहीं सकता और इस्रेयल के साथ दिखकर वो अपनी थूतू नहीं करवा सकता। इसरेयल की सेना ने एक बार फिर उसी जगा को निशाना बनाया जहां एक दिन पहले उसने भयंकर तबाही मचाई थे। तस्वीरें सामने आई उनमें राहत और बचाव के काम में जुटे लोग मलबे में दबे लोगों को निकालते दिखाई थी। इस दोरान जो गंभी रूप से गायल मिले उन्हें लोगों ने हाथों से उठा कर एम्बुलेंस तक पहुंचाया। जहां लोगों को एम्बुलेंस नहीं मिली वहां गायलों को ई रिक्षा से अस्पताल पहुंचाया गया। गाजा पट्टी के उत्री हिस्से को काफी नुकसान पहुंच चुका है। इसरेल के लगातार हमलों से वहां की सैकों इमारते तबाओ चुकी। और सबसे बुरा हाल तो गाजा के अस्पतालों का है। क्योंकि एक तरफ जहां लगातार हमलों में गायल हुए लोग अस्पताल पहुंच रहे हैं तो दूसरी तरफ वहां इलाज के लिए ज़रूरी चीजों की भारी खिलत है। लेकिन सीमाय सील होने की वज़े से इसराइल की तरफ से गाजा को कोई मदद नहीं मिल पा रही है। तो मिस्र ने भी गाजा के नागरिकों के लिए अपने दरवाजे बंद कर रखें जिससे वहां के हालात पूरी तरह पटरी से उतर चुके हैं। कार कानूनों की दज्जिया उना दी। उसने गाजा में इसराइल के हमलों को तुरंत रोकने की भी मांगी। आरजन्टीना वो देश है जहां पूरे दक्षन अमेरिका में सबसे जादा यहूदी समुदाय के लोगों की आबादी है। लेकिन इसके बावजूद उसने इसराइल को अंतराश्ट्रिय कानूनों की याद दिला कर इस जंग को खत्म करने की अपील की। आरजन्टीना के विदेश मंतरी ने बंदुकों का भी मुद्दा उठाया और हमास से सभी बंदुकों को चोड़ने की मांग कर दी। लेकों को वापस बुला लिया। यही नहीं पिरू और मेक्सिको भी जबालिया शरनार्थी शिविर पर हुए हमलों को लेकर अपना विरोध जता चुके हैं। यानि दक्षन अमेरिका में उन देशों की तादाद बढ़ती जा रही है जो पश्चिमेशिया में बढ़ते तनाव के लिए इसरेल को जिम्मेदा ठहरा रहे हैं। उनकी मांग है कि गाजा में आम लोगों तक मदद पहुँचाने के लिए इसरेल इस जंग को खत्म कर दे। हलनकी इसरेल पहले ही साब कर चुका है कि वो ऐसा कुछ भी नहीं करेगा क्योंकि उसके मताबिक सीजफायर का मतलब होगा हमास के लड़ाकों के सामने सरेंडर करना। इसरेल के जमीनी ऑपरेशन के बीच हमास ने एक ऐसा वीडियो जारी किया जिसे देखकर इसरेल के सैनिक भी खौफ से बर गए होंगे। क्योंकि जो वीडियो सामने आया उसमें हमास के लड़ाके इसरेल की फौज पर आसमान से बम गिराते दिखाए दिए। और बम जैसे ही जमीन पर गिरा इसरेल के सैनिकों में भगदण मच गए। नितन्याहू की सेना को कुछ समझी नहीं आया कि पांच सेकंड के अंदर ही उनके उपर आसमान से हमला कैसे हो गया। हमास की तरफ से जारी किये गए उस वीडियो में गाजा में इसरेल के कई सैनिक खड़े दिखाए दिये। सब कुछ उनके लिए ठीक चल रहा था लेकिन तभी आसमान से हमास ने उन पर बम गिरा दिये। जिसके बाद इसरेल के सैनिक जान बचाकर इधर उधर भागने को मजबूर हो गए। हमास ने इस वीडियो को जारी कर ये दिखाया कि वो भी इसरेल की सेना पर आसमान से हमले करने में पीछे नहीं है। साथ अक्टूबर के बाद से ही इसरेल की सेना गाजा में आसमान से जोरतार हमले कर रही हैं। इसरेल के सैनिकों ने गुसता ही हमास के ठिकानों पर ऐसे हमले किये कि उनके कई ठिकाने तबाह हो गए जमीनी आपरेशन के दौरान सैनिकों के उपर हुए हमले से इसरेल का घुसा और जादा बढ़क गया और इसलिए इसरेल के सैनिकों को सिर्फ हमास के लड़ाकों की मौत ही दिखाई दे रही है वो उनके खून के ऐसे प्यासे हैं कि बमों की बारिश करने के साथ ही जमीन पर तोप से भी हमले करने से पीछे नहीं अट रहे राजा में जमीनी ऑपरेशन के दौरान इसरेल के हाथ बड़ी कामियाभी लेगा इसरेल की सेना के मताबिक उसने राजा में हमास के एक और कमांडर को मार गिरा है पता गया कि महम्मद एथजार नाम का वो कमांडर हमास की एंटी टैंक मिसाइलों की यूनिट का मुख्या था लेकिन इसरेल की सेना के हमले से वो बच नहीं पाया इसरेल की फौज के मताबिक उसने उसके ठिकाने पर इतना बड़ा हमला बोला कि उसकी मौत हो गए इसरेल ने हमास की एंटी टैंक मिसाइलों की यूनिट के कमांडर महम्मद एथजार को मारने का एक वीडियो भी जारी किया जिसमें एक जोरतार धमाका होता नजर आया जिसे देखकर ऐसा लगा मानो वहाँ कोई ज्वाला मुखी फट गया इसरेल की सेना के मुताबिक उसने सबसे पहले महम्मद एथजार की सटीक लोकेशन का पता लगाया और फिर बम गिराकर उसके ठिकाने समेथ उसे धेर कर दिया ख़बर है कि अपने कमांडर की मौत से हमास इतना ज्यादा आग बबुला हो उठा कि उसने भी इसरेल की सेना के एक बड़े अधिकारी को मौत की लीन सुला दिया पता गया कि इसरेल के जिस अधिकारी को हमास ने अपने निशाने पर लिया उन्होंने 7 अक्तुबर को हमास के हमले से कई लोगों को बचाया था और इसलिए वो हमास की हिट लिस्ट में शामिल थे बीते कुछ दिनों में इसरेल की सेना का पूरा ध्यान गाजा में घुसकर जमीनी ऑपरेशन चलाने पर रहा है इसरेल की फॉज तेजी से गाजा में घुसते हुए हमास के ठिकानों को तहसनेस कर रही है इसलिए हमास भी पलटवार करने से पीछे नहीं घट रहा खबर है कि इसरेल की सेना जब गाजा में हमास पर कहड़ा रही थी तभी हमास के एक हमले में इसरेल की सेना के उस बड़े अधिकारी की जान चली गई इस्रेल की सेना ने जब से घाजा में जमीनी लडाई शुरू की है तभी से उसे भी नुकसान उठाना पड़ रहा है इस्रेल की फौज के मताबिक जमीनी ओपरेशन के दौरान वो अपने सत्रा सैनिकों को गवा चुका है हमास के लडाकों ने ये चेतावनी दी कि उनकी सुरंगों से निपटना इस्रेल के सैनिकों को भारी पड़ सकता है घाजा में इस्रेल के सैनिकों ने जमीनी लडाई तेज कर दिये ताकि हमास के लड़ाकों का सफाया हो जाए और इसी लड़ाई के बीच हमास ने इसरेल को चितावनी देते हुए वो वीडियो जारी किया सामने आये उस वीडियो में इसरेल की सेना पर हमास के लड़ाके सुरंगों से निकल कर हमले करते दिखाई दिये वीडियो में सुरंगों से कंधे पर रखकर दागी जाने वाली एक मिसाइल लेकर हमास का एक लडाका निकलता दिकाई दिया और दावा किया गया कि सुरंग से निकल कर उस लड़ाके ने सामने खड़े इसरेल के एक टैंक पर निशाना साधा और पल भर में उसे धुस्त कर दिया इस तरह की एक और तस्वीर में जंगल में बनी एक सुरंग के अंदर से निकल कर हमास के लडाकों ने इसरे टैंक को निस्त नाबूत कर दिया बताय गया कि जंग के बीच सुरंग से हमले का ये वीडियो जारी कर हमास ने इसरेल को बड़ी धमकी देडा ली और दावा किया गया कि गाजा में ये सुरंगे हमास के लिए वर्दान है और बताया गया कि इन सुरंगों में हमास के लड़ाकों ने पना लिया दावा ये किया गया कि इसरेल की सेना पर हमले करके हमास के लड़ाके इनी सुरंगों में छिप रहे हैं और बताया गया कि इन सुरंगों में हमास के लड़ाकों के लिए सारी सुवधाएं मौजूद है इसरेल की सेना के मताबिक इन सुरंगों में हमास के लड़ाकों ने अपने रॉकेट और गोला बारूत का जखीरा चिपा कर रखा है इन सुरंगों में हमास के लड़ाकों के लिए खाने पीने की चीजों से लेकर उनकी जरूरत का हर सामान मौझूद है क्योंकि हमास की सुरंगों की वज़े से इसरेल की सेना को जमीनी हमले में परिशानी हो रही है न्यूज एजन्सी रॉइटर्स की एक रिपोर्ट के मताबिक हमास ने पूरी गाजा पट्टी में सुरंगों का जाल बिछा रखा है जो इसरेल के लिए किसी खत्रे से कम नहीं दावे के मताबिक गाजा पट्टी में हमास की सुरंगें 500 किलो मीटर से जादा हैं जिनमें कुछ के दर्वाजे दक्षड में मिस्ल की सीमा के पास खुलते हैं तो कुछ के दर्वाजे उत्तर और पूर्व में इसरेल की सीमा के खुलते हैं सुरंगों पर हमले की प्लानिंग के साथ इसरेल ने हमास के एक नेता का वीडियो जारी कर उसकी पोल खुल दी उस वीडियो में हमास के उस नेता ने ये दावा किया कि गाजा में मौझूद सभी सुरंगे उनके लड़ाकों की सुरक्षा के लिए हैं जबकि हमास गाजा में फिलस्तीनियों के लिए लड़ने का दावा करता रहा है सामने आया उस वीडियो में हमास के नेता ने एक सवाल के जवाब में बताया कि गाजा में मौझूद सुरंगे उनके लड़ाकों की सुरक्षा के लिए इसके साथ हमास के उस निता ने गाजा में फिलिस्तीनियों की सुरक्षा का जिम्मा से उक्तुराष्ट को उठाने को कहा इसरेल ने इस वीडियो के जरीए दावा किया कि हमास फिलिस्तीनियों का हमदर्द नहीं है इसरेल पर 7 अक्टूबर से जारी कहर जल्द नहीं थमने वाला बलकि हमास का दावा है कि इसरेल पर हमला चार गुना और बढ़ जाएगा जिसके बाद ये आशंका जताई जाने लगी कि हमास की तरफ से किये जा रहे हमलों की बज़े से इसरेल में कई और लोगों की जान जा सकती है क्योंकि हमास ने सीधे शब्दों में ये कह दिया कि 7 अक्टूबर को हुए जिस हमले को इसरेल अपने खिलाव सबसे बड़ा हमला मान रहा है वैसे कई और हमले होने अभी बाकी है और अब तो उसने डंके की चोट पर ये कह दिया कि ये लड़ाई थमने के बजाए और भीशन होगी हमास ने सीधे सीधे शब्दों में ये चेतावनी दे दी कि जिस तरह से 7 अक्टूबर को इसरेल की जमीन थर्राई थी उसी तरह से अभी एक के बाद एक कई और हमले होंगी हमास के अधिकारी गाजी हमत के मताबिक हमास ने अपनी सुरंगों में इतना बारूद इखटा कर लिया है कि वो चाहे तो 7 अक्टूबर जैसे चार और हमले इसरेल पर कर सकता है हमास इन हमलों की वज़े से हुई मौतों के लिए इसरेल को दोशी बताने लगी ऐसा इसलिए क्योंकि हमास शुरुआत से ही इसरेल पर किये अपने हमले को अपने हक की लड़ाई बताता रहा है और वो ये मानता है कि 7 अक्टूबर को जो भी हुआ वो फिलिस्तीन के लोगों पर इसरेल के ढाय कहर का पलटवार था हमास ने आरोप लगाय कि इसरेल ने सालों तक फिलिस्तीन और खासतार पर गाजा के लोगों पर जल्म किये जिसका बदला लेने के लिए हमास ने उस पर इतना बड़ा हमला बोला और हमास ने आरोप लगाय कि नितन्याओ के इसी रवएए ने गाजा के लोगों के अंदर गुसे का बारूद भरने का काम किया जो 7 अक्टूबर को फट पड़ा क्योंकि हमास का दावा है कि एक रात में उसके करीब 3,000 लड़ाके अपने पूरे तम खम के साथ इसराइल पर तूट पड़े थे इस हमले के 25 दिन बाद हमास के कमांडर गाजी हमद ने उस रात की प्लैनिंग से परदा उठाया जानकारी के मताबिक हमास ने इसराइल को गुटनों पर लाने के लिए 3,000 से ज़्यादा लड़ाके तेहनाद किये थे जिन्होंने इसराइल में उनका रास्ता रोकने वाले करीब 1,500 लोगों को जान से मारने के साथ ही 500 लोगों को बंदग बना लिया था अरिका ने 7 अक्टूबर के बाद से लगातार इसराइल का साथ दिया है और कंदे से कंदा में लाकर उसके साथ खड़ा रहा और अपने सैनिक और जंगी जहाज इसराइल की मदद के लिए भेज दिये थे लेकिन जंग के 27 में दिन बाइडन से जंग को कुछ समय के लिए रोखने की बाइडन ने सला दिये जिससे हमास के अंध के लिए गाजा में तबाही मचा रहे इसराइल को जटका लग सकता क्योंकि बाइडन के सुर अचानक बदले-बदले नजर आए क्योंकि एक कारिकरम के दोरान बाइडन ने बयान दिया कि उन्हें लगता है कि जंग में एक विराम की जरूरत है जिससे उनका मतलब गाजा में फसे लोगों को वहां से निकलने का समय देना है इससे पहले गाजा के आम लोगों को राहत समगरी पहुँचाने पर भी अमेरिका नर्म रुक दिखा चुका है। प्रूदी समुदाय के लिए कठिन हैं। साथ ही वो डिमोक्राटिक पार्टी को वोट भी नहीं देंगे। इस चक्कर में अमेरिका भी पिस गया क्योंकि हमाज से जंग में अमेरिका इसरायल के साथ है। उसने कदम कदम पर अपने इस दोस्त का साथ दिया। उस तक हत्यार पहुंचा है। लेकिन जंग के बीच पश्चिमेशिया में समीकरण बदलने लगे। और अमेरिका के कटर दुश्वनों चीन, इरान और रूस का इस जंग में दखल बढ़ गया। वो खुलकर गाजा में जंग रोकने की मांग करने लगे। पश्चिमेशिया में खेमें बंदी चुरू हो गई। इसरेल जब गोल दिया कि जंग रुकने के बाद ही दोनों देशों के रिष्टे सुधरेंगे। चीन और रूस इसका फायदा उठा रहा है और इरान तो खुलकर अमेरिका से जगड़ा मुल ले रहा है। जिसने दोजार चुबीस में चुनाव लड़ने की तयारी में जुटे बाइडन की परिशानी बढ़ा दे। क्योंकि अमेरिका में अरब मुसल्मानों के एक संगठन के कराय एक सर्वे में सामने आया कि अमेरिका में बसे मुसल्मान बाइडन से बहुत ज़्यादा नाराज है। का वोट बाइडन को नहीं मिलेगा। को उनकी कुरसी जाने की चितावनी दे कर गए थे। उन्होंने नितन्याहू से साव कह दिया था कि जंग की वजए से उनका इसरेल का प्रधान मंतरी बने रहपाना मुश्किल है। कतर के निउस चैनल अलजजीरा को दिये एक इंटिव्यू में नितन्याहू पर स्टडी करने वाले एक मनो बैग्यानिक ने भी माना कि ये मुम्किन है। क्योंकि नितन्याहू इसरेल से उपर अपने निजी हित रखते हैं और अपने हाथ में सत्ता रखने के लिए किसी भी हत्त तक जा सकते हैं कि इसलिए पिछले महीने हमास के हमले के तुरंद बाद उन्होंने जंग का एलान कर दिया था ताकि इसरेल के आकरामक तेवर दिख हमास के पाताल लोग तक पहुंचने का रास्ता इसरेल की फौज के लिए साफ हो जाएगा इसरेल की फौज के निशाने पर टेंट्रल गाजा का शिवा अस्पताल बताय जा रहा है और उसके नीचे छिपे हमास के लड़ाकों तक पहुंचने के लिए इसरेल की फौज एक बड़े फ्लैन पर काम कर रही हमास के लड़ाकों के अंत के लिए इसरेल गाजा के कई अस्पतालों पर बंबरसा चुका है इस्राइल की फौज अब बड़े बड़े जहाजों को फ्लोटिंग अस्पतालों में बदलने की योजना पर काम कर रही है यानि पानी के उपर तेरते हुए अस्पताल बनाने की योजना है हमास समेथ पश्चमेश्या के 34 संगठनों से अमेरिका को नजर अठाना भारी पड़ गया ऐसा इसलिए है क्योंकि 2001 में अमेरिका पर हुए सबसे बड़े आतंकी हमले से पहले अमेरिका की खुफी आइजनसी हमास समेथ कई संगठनों पर नजर बनाया हुई थी अल्काइदा की वजए से अमेरिका की नजर हमास और हिजबुल्ला समेथ पश्चमेश्या के कुछ 34 संगठनों से हट गई थी क्योंकि अमेरिका का मकसद आतंकी संगठन अल्काइदा को खत्म करने का था और इसके साथ ही इजबुल्ला ने ये भी साफ कर दिया कि उसकी धमकी को हलके में लेने की भूल इज़रेल को भारी पड़ सकती है क्योंकि हिजबुल्ला दिये गए वक्त में हमला नहीं रोकने पर इज़रेल पर भीशन हमला बोल सकता है इसके बाद भी इज़रेल हमास से कही बड़ा संगठन है बलकि उसे इरान का पूरा समर्थन मिलने का दावा भी किया जाता है माना तो ये भी जाता है कि इरान के पास जो खतरनाक हथियार मौजूद है हिजबुल्ला उन्हें भी इस्तमाल कर सकता है जिसमें भारी हथियारों के साथ सैक्रनो सैनिक तो मौजूद है ही उसके टैंक और बखतर बंद गाड़ियों ने भी वहां मुर्चा समाल रखा है लेकिन इसके बाद भी इसरेल हिजबुल्ला के खतरे को हलके में नहीं ले रहा है क्योंकि हिजबुल्ला उसकी सेना पर हमले का एक भी मौका नहीं चोड़ रहा है इसरेल ने अब तक इस चौथे हमले पर कुछ नहीं का है जबकि हूथी लड़ाकों के पिछले हमलों को लेकर वो ताल ठोक कर उन्हें नाकाम करने का दावा कर चुका है ताजा ड्रोन अटैक से ठीक एक दिन पहले भी इसरेल पर यमन से ड्रोन और बिलिस्टिक मिसालें चली थी अबर इसरेल और हूथी लड़ाकों की इस लड़ाई में साउधी अरब फस्ता नज़र आ रहा है अमेरिका और इसरेल तो हूथी विद्रोहियों के चुरुआत से दुश्मन हैं उनका नारा ही इसरेल मुर्दाबाद और अमेरिका मुर्दाबाद है इसलिए हुथी लड़ाके हमास के खिलाफ जंग को इसलाम के खिलाफ लड़ाई कह रहे है इसरेल की सेना ने एक बार फिर उसी जगा को निशाना बनाया जहां एक दिन पहले उसने भैंकर तबाही मचाई थी और जबालिया के लोग उस हमले से समल भी नहीं पाई थे कि उन उपर एक बार फिर मिसालों की बारिश हो गई ये हमला भी जबालिया शरनाठती शिवर के आसपास के इलापों को टागेट कर किया गया